हेलो दोस्तों, welcome back to our channel corporate Kahani. तो दोस्तों, कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आ रही थी कि TCS अपने एम्प्लॉयज़ को मेमो भेज रही है और कह रही है कि अगर तुम ऑफिस नहीं आए, ऑफिस से काम नहीं किया तो तुम्हारे कंपनसेशन पे फ़र्क पड़ेगा, हो सकता है तुम्हारा जो लाइक करियर है उसमें भी थोड़ा सा अप हिल आ जाए या फिर आपको थोड़ी सी परेशानी हो जाए। लेकिन गाइस, सबसे अच्छी बात यह है कि TCS ने इस न्यूज़ को पूरी तरह से डिनाई कर दिया है। बाद के स्टेटमेंट में TCS ने कहा है कि भाई हमने ऐसा कुछ नहीं बोला। लेकिन TCS का जो अंदर की बात मैं बताऊं कि जो एम्प्लॉयज़ उसमें अभी अंदर काम कर रहे हैं उनको बार-बार बोला जा रहा है कि आप ऑफिस आ जाइए। उनके प्रोजेक्ट मैनेजर हर स्क्रम कॉल या किसी भी नॉर्मल कॉल में बोलते रहते हैं कि भाई ऑफिस आ जाइए, ऑफिस आ जाइए। लेकिन गाइस, जो TCS ने ये स्टेटमेंट अभी दिया है तो यहाँ पर TCS थोड़ा सा फंस रही है। तो अब जो फंस रही है TCS, जो उन्होंने ऐसा बोल दिया है कि अब इसका कोई फ़र्क करियर पर नहीं पड़ेगा, तो मुझे लगता है ये काफ़ी रिलैक्सिंग न्यूज़ है उन एम्प्लॉयज़ के लिए जो वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं और वापस आना नहीं चाहते हैं। तो इससे क्या फ़ायदा होगा गाइस, पहले भी फ़ायदा हो चुका है, वो मैं बता देता हूँ। जो काफ़ी सारे एम्प्लॉयज़ जो डरे नहीं, वो रह गए, अपने वर्क फ्रॉम होम करते रह गए, अपने प्लेस पे ही रह गए, तो उन लोगों को ये फ़ायदा हुआ कि उन्हें वापस आना नहीं पड़ा। और उनका कंपनसेशन वगैरह की जो बात आई थी कि कंपनसेशन काट लिया जाएगा या वेरिएबल कम कर दिया जाएगा, इन्होंने अपने पॉलिसी में भी अपडेट किया था जाकर, वो भी वर्क नहीं किया है। सारे लोगों को बराबर पैसे आए हैं, वो मैंने चेक किया, काफ़ी लोगों से बात की, उनकी सैलरी स्लिप भी देखा, तो कोई उनको बढ़ के ही मिला है, कई लोगों को वेरिएबल अच्छा खासा मिला है। तो ओवरऑल ये है गाइस, TCS ने अब ये सोच लिया है कि जो एम्प्लॉय नहीं आ रहा है तो उसको छोड़ दो, या फिर जो कन्विंस कर पा रहा है अपने मैनेजर को कि भाई हम नहीं आ पाएंगे तो उनको TCS माफ़ भी कर रही है। लेकिन गाइज ऐसा नहीं है कि सबको माफ़ कर रही है, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ को रोज़ के रोज़ प्रेशर दिया जा रहा है कि आप वापस आ जाइए। लेकिन ये जो स्टेटमेंट आया है अभी कि आपके करियर और कंपनसेशन लिंकेज जो है आपका कंपनी के साथ, उसको कुछ प्रॉब्लम प्रॉब्लम नहीं करेगा, तो ये बहुत अच्छा न्यूज़ है। तो इसके बेसिस पर भी मुझे लग रहा है एक पॉजिटिव ट्रेंड या पॉजिटिव मैसेज मैनेजर्स तक जाएगा। वो आपको शायद, मुझे लग रहा है, मैं लाइक मैं बस एक भविष्यवाणी कर रहा हूँ कि वो आप लोगों को उतना परेशान नहीं करेंगे वर्क फ्रॉम ऑफिस के लिए जितना वो कर रहे थे। फिर भी लाइक उन्होंने लिखा है, लाइक प्रीवियसली उन्होंने कहा है कि जो कैंपस में लोग आ रहे हैं तो इससे हसल बसल हो रहा है, एम्प्लॉयज़ को एक दूसरे से सीखने को मिल रहा है, ये सारी बातें वो लोग कर रहे हैं जो कि बेमतलब की है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को नहीं आना है। क्यों इसलिए नहीं आना है गाइज़, क्योंकि इतना सारा किराया है, रेंट है। उसके अलावा गाइज़ जो शहर का माहौल है वो पॉल्यूशन है, पॉपुलेशन भी है और ट्रैफिक जाम है, पता नहीं क्या क्या है, बहुत सारी परेशानियां हैं बड़े शहरों में, छोटे शहरों में उतनी परेशानियां नहीं हैं। तो बहुत सारे लोगों ने फैसला कर लिया है, अगर उन्हें बुलाओगे तो वो रिज़ाइन कर देंगे। तो इस डर से भी ये न्यूज़ शायद डाला गया है। और आइट्रेशन रेट जो है वो काफ़ी बढ़ गया था TCS का, वो थोड़ा सा कंट्रोल में आया है क्योंकि उन्होंने ये वाली स्ट्रिक्टनेस थोड़ी कम की है इस वजह से भी। तो ओवरऑल आप समझ सकते हैं ये एक काफ़ी अच्छा पॉजिटिव ट्रेंड है जिसमें TCS ने ये बात की है कि आपके करियर और आपके कंपनसेशन को हम लोग नहीं करेंगे टच, आप लोगों को परेशान नहीं करेंगे। तो ये एक बेहतरीन न्यूज़ है TCS एम्प्लॉयज़ के लिए। तो आप लोग एंजॉय कीजिए, मज़े कीजिए, अपने घर में रहिए। और रही बात सैलरी की, इन्होंने पिछले बार भी बोला था कि सैलरी में प्रॉब्लम आएगा, या एक पॉलिसी इन्होंने निकाली थी जो मैंने आपको बताया था कि आप चेक कर सकते हैं जाकर अपने नोमी में, तो वो पॉलिसी भी मुझे लग रहा है वो ऐसे ही निकाली थी, उसमें कुछ बस लिखने को लिख दिया, पता नहीं किसी प्रोजेक्ट में हुआ हो अप्लाई, लेकिन मैंने 10-15 लोगों से बात की जो कि डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में हैं, तो उन लोगों ने बताया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, उन लोगों को अच्छा खासा इस बार भी वेरिएबल मिला है। तो ओवरऑल मैं ये बोल सकता हूँ अपने नॉलेज से, या मैं जो कंपनी के इंसाइट्स को अंदर से जानता हूँ, कंपनी में मेरे दोस्त हैं बहुत सारे, उन सब के थ्रू मैं आपको ये क्लियरली बता सकता हूँ कि सैलरी में कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। तो ओवरऑल बात आ गई है आपके मैनेजर पर, आपके प्रोजेक्ट मैनेजर पर, आपके लाइक डिलीवरी मैनेजर पर। उनका अगर आप पर फोर्स बनता है तो फिर वो अलग सी सिनेरियो होगी। तो कई सारे लोग हैं गाइज, मुझे वो शिकायत करते हैं, वो बताते हैं कि ऑफिस में जाओ तो वहाँ पर इंटरनेट भी नहीं दे रही है TCS। ये तो भाई बहुत गंदी बात है, आपको इंटरनेट प्रोवाइड करना चाहिए अगर आप ऑफिस बुला रहे हैं। ऊपर से गाइज कई जगह पर मोबाइल नेटवर्क भी काम नहीं करता है, ये बैंगलोर ऑफिस की मैं बात कर रहा हूँ, काफ़ी सारे लोगों ने मुझे ये चीज़ रिपोर्ट की है। तो TCS को इन चीज़ों पर भी थोड़ा काम करना चाहिए, सिर्फ ऑफिस बुलाने से कुछ नहीं होगा। ऑफिस में आपको इंफ्रा तो देना ही पड़ेगा क्योंकि आपका ही इंफ्रा काम करेगा। बताया कि वो जो जिस प्रोजेक्ट में वो लोग हैं उनका ओडीसी कहीं और है, किसी और स्टेट में है, और उन लोगों को यहाँ पर लोकेशन दिया गया था, उन्हें कॉमन ओडीसी जो होता है वहाँ पर बिठाया जाता है, वहाँ पर उनको लैपटॉप दिया गया है, उनको डेस्कटॉप भी नहीं दिया गया है, और उनको अपने मोबाइल इंटरनेट से काम करना पड़ता है। मोबाइल इंटरनेट से काम करना कितना मुश्किल होता है वो बहुत सारे लोग समझ रहे होंगे। आजकल इतने सारे वीएम इंस्टॉल करने होते हैं, काफ़ी बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स में सॉफ्टवेयर्स होते हैं, उन सबको लेकर लैपटॉप को चलाना एक बहुत ही हरकुलियन टास्क होता है, इसको करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है। तो TCS को पहले इन चीज़ों पर फोकस करना चाहिए, इन चीज़ों पर काम करना चाहिए, उसके बाद एम्प्लॉयज़ को वापस बुलाना चाहिए। तो ये ये भी एक कंसर्न है जो काफ़ी एम्प्लॉयज़ फेस कर रहे हैं। तो गाइज़ मुझे तो लग रहा है ये काफ़ी अच्छा इन्होंने ट्रेंड शो किया है, काफ़ी अच्छी चीज़ें इन्होंने बताई है कि एम्प्लॉयज़ के कंपनसेशन और और करियर पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो आप लोग भी इंजॉय करें और मस्त रहें और मिलते हैं गाइज़ अगले वीडियो में। अगर आपको कोई डाउट हो, कुछ आपको नॉलेज चाहिए हो, तो आप हमसे इस लिंक पर कनेक्ट कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं, मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर करने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जानते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में। Thanks for watching, bye bye.